भाग गया भाग गया भाग गया। नीचे भाग गया बाहर भाग गया भाग गया।
हाँ इधर गया इस साइड। निकल लेगा अब तो। एवरीवन सबसे पहले तो मैं आपको थैंक यू बोलना चाहूँगी। आप मुझे इतनी अच्छी अच्छी कमेंट्स में एडवाइस देते हो। मुझे तो पता भी नहीं था, मैं अभी पर्दे देखने गई थी। आपने मेरी उस वीडियो पे मुझे बताया कि आप जो बाँस के जो पर्दे देख रहे हो आपको समझ तो आ ही गया होगा जो ऑफिस में पहले यूज़ होते थे, वो पर्दे ना महँगे आएँगे आपको, और सच में वो महँगे हैं। मैंने कई जगह रेट पता किया, एक पर्दा ही बहुत महँगा आता है। तो आप बोलते वो तो आपका खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आपको हम एडवाइस करते हैं कि आप प्लास्टिक के पर्दे लगवा दीजिए। तो देखिए, मुझे तो पता भी नहीं था कि कोई प्लास्टिक के जैसे, प्लास्टिक जैसा जो होता है ना, उस, उसमें भी पर्दे आते हैं। मुझे तो था जैसे कपड़े वाले जो पर्दे होते हैं ना, वो ही आते हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा ना सर्च करूँगी और मैं थोड़ा ऑनलाइन देखूँगी कितने के आते हैं, क्या है। और मेरे को कलर भी अब आप मुझे कमेंट में सजेस्ट कर ही दीजिए, जब आप इतना सजेशन मुझे दे रहे हो कि मैं कौन से कलर के पर्दे लगवाऊँ। मैं तो सोच रही हूँ ब्राउन कलर लगवा दूँ, लेकिन आप भी मुझे बता दीजिए। बहुत हल्का कलर भी नहीं लगवाना चाहती मैं, कॉफ़ी कलर सोच रही थी मैं कि कॉफ़ी कलर सही रहेगा, क्योंकि कहीं हल्का कलर फिर बार बार बाहर पर्दे वैसे भी मुझे बाहर की तरफ लगवाने हैं तो वो धूल मिट्टी में रोज़ रोज़ फिर गंदे हो जाया करेंगे। कुछ ऐसा कलर बताइए जिससे ना मेरा घर आगे से जो फ्रंट है वो सुंदर भी लगे। और ये आज ही के दिन की वीडियो है और आज ही जाएगी। तो देखिए, रात को एक्चुअली आपको मैंने बताया था कि हमारे घर में पानी की टंकी पूरी ख़त्म हो गई थी थी तो पानी घर में था ही नहीं, इसीलिए ना मैंने सारे बर्तन अब सुबह मोटर चलाई। हमारे सुबह तो पानी आ जाता है सात बजे तक तो अर्ली मॉर्निंग, तो मोटर चला के मैंने टंकी भरी। अभी कुछ दिनों से क्या है ना, पानी का प्रेशर बिल्कुल नहीं आ रहा है, तो एक एक घंटा मोटर चला रहे हैं तब जाके आधी टंकी पानी की भरती है। पहले तो पंद्रह मिनट में पूरी टंकी भर जाया करती थी। तो इसीलिए सुबह टंकी भरी, उसके बाद मैंने फिर बर्तन धोए। सुबह नाश्ते में मैं मम्मी को बना के दी है, मैंने दाल बना दी है। सेकंड, कटोरी बहुत ही छोटी है। साथ में देखो हरे धनिए की चटनी है। चावल मम्मी ने बोल के बनवाए क्योंकि काफ़ी डेढ़ दो महीने से खा नहीं रहे थे। मैं बोलती मेरा बस चावल ही खाने का जी है, तो मम्मी ने कहा चावल बना दे मेरे लिए। मैं कहा साथ में दाल हो जाएगी।
चावल ज़्यादा नहीं ले आई।
देख लो, अंडे चढ़ा दिए।
तो मैंने सुबह देखिए सारे बर्तन धो के इधर लगा दिए हैं। मम्मी पापा जी का मैंने सुबह का नाश्ता भी करवा दिया है और बस सुबह की चाय रहती है। स्लैब भी पूरी अच्छे से क्लीन कर दी है। अब विहान की सुबह सुबह ना ब्रेकफास्ट करने की आदत ही नहीं है। आज स्कूल सुबह भी देख लीजिए कुछ नहीं खा के गया स्कूल। ये दो पैकेट मैं दूध के भी ले आई हूँ। एक दो मिनट उबाल आने देते हैं अच्छे से दाल में। दाल बन गई है। टिफ़िन में दाल अभी गर्म है, ठंडी हो जाए। पापा जी, मैं बाहर गई तो देखिए कुछ ना कुछ काम लेकर बैठ ही जाते हैं। तो ये प्राइमर कर रहे हैं। पहले मुझे लगा था पापा जी ये पेंट कर रहे हैं तो वो बोलते कि पेंट बाद में होता है। पहले ना पूरे ये गेट पे इधर आगे जितना भी अभी काम करवाया है, मिस्त्री भैया जो बंदर जाल लगवा के गए हैं ना तो उस पर पेंट करना हमें पड़ेगा। अदरवाइज़ ना ये कमज़ोर हो जाता है, लोहा पेंट माँगता है। तो पापा जी अभी प्राइमर करेंगे, उसके बाद पेंट करेंगे। तो यही होता है, देखिए इस उम्र में पापा जी भी ना ये सोचते हैं कि कुछ ना कुछ खाली बैठे बैठे ना बोर हो जाते हैं। यही बात मुझे अभी यहाँ पे कह रहे थे कि ना ठीक है, टाइम पास का टाइम पास हो जाएगा और ये घर का ये सारा पेंट का काम हो जाएगा। और ये देखो यहाँ मैंने छू लिया था, हाथ लगाया तो अभी सूख गया था। तो थोड़ा थोड़ा करके ना जैसे अगले सात आठ दिन में हो जाएगा, जल्दी भी नहीं है, क्या जल्दी है, कोई ऐसा भी नहीं है कोई अभी फंक्शन हो या दिवाली हो, न्यू ईयर है, कुछ भी नहीं है फ़िलहाल तो। तो धीरे धीरे भी ये काम हो जाएगा। और न्यू ईयर तक तो मैंने कुछ सोच रखा है अपने घर में ना, मैं पैनल शीट्स लगवाना चाहती हूँ, थोड़े पैसे जमा करूँगी, सेविंग करूँगी तो हो जाएगा और ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे, क्योंकि मेरे घर में ना छोटे छोटे से कमरे हैं और कमरे भी आधे तो मैंने टाइल लगवाई रखी है, तो कुछ पैनल्स होते हैं ना लग आजकल चल रहे हैं, वो मैं लगवाऊँगी, उससे घर बहुत सुंदर बन जाएगा। पर पता करूँगी कर, पर कलर मैं ज़्यादा डार्क नहीं लूँगी। और ये देखो मम्मी कंघी कर रहे हैं, आप लोग मुझे मत बोला कीजिए, मम्मी अपने आप कर सकते हैं कंघी बैठ के। अभी इनकी हालत इतनी ज़्यादा वैसी वाली ख़राब नहीं है, अभी पहले से तो बेटर है, बैठे बैठे ना पूरे दिन में कंघी बालों में कर सकते हैं। तो मैंने पकड़ा दी थी कंघी, मैं बोलती कंघी कर लो, और पापा जी अभी काम में लगे हुए थे, बोलते मेरे को मैं ला मैं छोड़ दे आता हूँ विहान का टिफ़िन लंच बॉक्स स्कूल में। मैंने कहा नहीं पापा जी आप ये कर रहे हो जो ठीक है, मैं मैं कर देती हूँ। तो यहाँ पे देखो मैंने बाइक पे ही आराम से मेरे को मैंने बाइक ख़रीदी तब जब विहान का स्कूल शुरू हो गया था, क्योंकि मेरे को तब दिक्कत आनी शुरू हो गई थी। तब मुझे समझ में आया कि मुझे टू व्हीलर ख़रीद लेना चाहिए, अदरवाइज़ मैंने, मैं पैदल ही जाती थी कहीं जाना हो। तो यहाँ पे विहान के मैं स्कूल प्ले स्कूल में पहुँच गई थी। अभी विहान नर्सरी क्लास में है, एल के जी यू के जी। अभी आगे दो साल भी यहीं इसी स्कूल में पढ़ता रहेगा, बाद में फ़र्स्ट क्लास में विहान का स्कूल मुझे चेंज करवाना पड़ेगा। तो मैं खाना एक्चुअली साढ़े दस बजे की टाइमिंग होती है लंच की, दस, साढ़े दस बजे, साढ़े नौ बजे का विहान का स्कूल होता है। तो स्कूल छोड़ आते हैं पहले, उसके बाद आराम से तसल्ली से मैं विहान का खाना बना के टिफ़िन दे आती हूँ, नज़दीक ही है स्कूल। तो यहाँ पे वापस आई तब भी पापा जी यहाँ पेंट करने में लगे हुए थे और मम्मी थोड़ा सा आराम से धूप सेकने लग रहे हैं।
हाथ में।
मेरे ध्यान ही नहीं रहा, मैं करवा ही देती।
ये नहीं कर लेती मैं तो वो दूसरी हल्दी राम।
वो भी पापा जी आपको दी थी मैंने वो वाली दूसरी वाली नमकीन भुजिया, आपको हॉस्पिटल जाते हुए दी थी। हाँ, ख़त्म हो गई होगी मम्मी। <laughs> है ही नहीं मम्मी मेरे पास तो।
या भी रख दे मैं नहीं पीऊँगी।
यहाँ पापा जी ने रख दिया था प्राइमर, मैंने ले लिया। मैंने कहा चलो मैं अपना थोड़ा सा पेंट मैं निपटा देती हूँ और भगवान जी प्लीज़ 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 हमारे घर में भी थोड़ी सी खुशियाँ ले आओ। बस अब और हम थक चुके परेशानियाँ झेलते झेलते, अब हमसे और सहन नहीं होता ये सब। हमें भी तो खुश रहने का हक है, हमें भी खुशियाँ चाहिए। भगवान जी प्लीज़ हमारे घर में थोड़ी खुशियाँ दे। आज मैं पंखे साफ़ करना चाहती हूँ, बहुत गंदे हो गए हैं, बट मैं किस चीज़ से साफ़ करूँ, मेरे पास वो तो नहीं है। आ, मैं पहले तो क्या करती थी, जैसे वाइपर वगैरह होते हैं ना, उसमें पोछा लगा के बस गीला गीला पोछा लगा के ऊपर ऊपर से ऐसे पंखा साफ़ कर देती थी। बट मेरे ख्याल से इनका कुछ स्पेशल ब्रश भी आता होगा ना, क्योंकि गन सच में बहुत गंदे से हो गए हैं। और यहाँ भी ना मैंने कई बहुत दिन हो गए थे यहाँ इन सफाई किए, तो ये डस्टिंग तो जैसे नॉर्मल सफाई तो रोज़ हो ही जाती है, बट डस्टिंग कभी कभी होती है। लग जब लगता है ना कि गंदे से हो गए हैं, धूल मिट्टी हो गई है, तो मैं कर देती हूँ। अदरवाइज़ वैसे ना यहाँ क्योंकि पीछे की तरफ भी खिड़की बंद है, आगे से भी बंद है, तो धूल मिट्टी वैसे इस कमरे में कम ही आती है। और सामने आपको मेरा सिल्वर प्ले बटन दिख रहा होगा, जो मुझे यूट्यूब पे आने के करीबन चार पाँच महीने बाद मिल गया था, क्योंकि मेरे ना जब एक लाख सब्सक्राइबर तो मेरे बहुत जल्दी हो गए थे, उस टाइम तो मेरे हर महीने दस हज़ार सब्सक्राइबर बढ़ जाते थे। मुझे आज भी याद है, मेरे शुरू के तीस पैंतीस हज़ार सब्सक्राइबर तो मेरे एक महीने में ही हो गए थे यूट्यूब पे आने के बाद। तो ये मेरे सब्सक्राइबर बढ़ना थोड़े कम हो गए अब इस साल, मतलब पिछले इस साल मेरे कम हुए, अदरवाइज़ मेरे और अगर मैं शॉर्ट वीडियो डालती हूँ ना, तो अगर मैं शॉर्ट वीडियो डालती हूँ तो मेरे हर महीने एक हज़ार सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं, मैंने ये भी देखा है। बट वो सब्सक्राइबर ना फिर जैसे हमारी जैसे बड़ी वाली वीडियो होती है ना, उस पर व्यूज़ नहीं देते, वो फिर शॉर्ट वीडियो ही देखते हैं, और शॉर्ट वीडियो पे कुछ अर्निंग तो होती नहीं है।
तो बस अभी फ़िलहाल आजकल मैं बस अपने लॉन्ग वीडियो पर ही थोड़ा फोकस कर रही हूँ, शॉर्ट वीडियो आजकल कम ही पोस्ट कर रही हूँ मैं। बाकी ये देखो, इसे भी मैं साफ़ कर देती हूँ, मैंने इधर लगा रखा है। और ये यहाँ ये विहान के खिलौने लाया करती थी इस तरीके के सॉफ्ट टॉयज़, मैं कभी डोरीमोन लाई, कभी मैं ये टाइगर लाई और फिर मैंने इसको डेकोरेशन पर्पज़ के लिए रख दिया। और ये मेरे को ना बहुत अच्छा लगा था, मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑनलाइन मंगवाया था ये डेकोरेशन के जो पीस जो मैंने ये लगा रखा है दीवार पे, बहुत अच्छे लगते थे मुझे इस तरीके के। तो शौक़ था नया नया जब घर लिया था तो बस ये <laughs> मुझे फिर मैंने ले ही लिया। तो यही होता है ना घर में जब हम काम करते हैं तो मुझे पता चलता है कि क्या कमी है घर में। तो ये देखो यहाँ भी डस्टिंग करूँगी मंदिर की, क्योंकि यहाँ भी थोड़ी सी धूल धूल मिट्टी हो रखी है, इसे भी क्लीन कर देती हूँ। और अभी देखिए मैंने दिन की चार वीडियो इसीलिए शुरू करी है, आप समझिए मेरी प्रॉब्लम कि अभी मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है। घर में एक्चुअली सबको ही ज़रूरत है इस टाइम पैसों की, क्योंकि हमारे इतनी सारी पता ही है आपको बीमारियाँ आ गई एकदम से, हॉस्पिटल के इतने खर्चे हो गए और अभी भी आपको पता है कि हॉस्पिटल की विज़िट्स भी होती हैं तो उनमें भी खर्चा लगेगा। तो इसीलिए मैंने पहले मेरी दो वीडियो जाती थी रोज़ की, फिर मैंने तीन वीडियो करी जब मुझे पैसों की ज़रूरत थी। बट अब तो एकदम से थोड़ा सा बर्डन आ गया है, तो फिर उसको कम करने के लिए मैंने सोचा काम ज़्यादा करूँगी, यूट्यूब से थोड़ी अर्निंग हो जाएगी तो फिर मेरा थोड़ा सा खर्चा निकल जाएगा, समझ सकते हो ना आप। तो ये देखिए मंदिर भी मैंने पूरा अच्छे से क्लीन करा और ये थोड़ा सा इधर का एरिया भी मैं साफ़ कर देती हूँ अच्छे से। और ये देखो यहाँ पे भी थोड़ी सी धूल मिट्टी थी, थोड़ी सी खिड़की पे भी थोड़े थोड़े हल्के जाले थे, ये भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिए।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आप लोगों से मुझे ज़रूरी बात करनी है। मैं ना कल से ना मेरे रात मेरे को बहुत तेज़ एंग्जाइटी हो रही है, मैं बहुत ज़्यादा डरी भी हुई हूँ। कारण मैं आप सबसे शेयर करती हूँ। मैंने विहान का टेस्ट करवाया था बी के एफ टी का, किडनी फंक्शन टेस्ट बोलते हैं, जिसमें उसका क्रिएटिनाइन आ रहा था वन, सीरम क्रिएटिनाइन बोलते हैं उसको, वन पॉइंट ज़ीरो टू, मतलब एक लगा लो, वन आ रहा था। और डॉक्टर बोलते ठीक है, नॉर्मल है। लेकिन ना मैं गूगल पे सर्च किया तो उसमें ये आ रहा है कि ना जैसे तीन से, मतलब जो बच्चा, मेरा बच्चा भी तीन से चार की एज का है, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्रिएटिनाइन, और इतना ही होना चाहिए, मतलब पाँच छः सात साल के बच्चों तक का। ये वन तो ना जैसे बड़ों का होता है, जैसे मान लो सो पंद्रह सोलह साल का बच्चा हो या बड़ा हो थोड़ा चौदह पंद्रह साल का, उनका वन तक हो सकता है। तो मेरे को ऐसा अंदर से ना घबराहट हो रही है बहुत ज़्यादा, मैं ना दिल में हार्ट बीट मेरी फास्ट हो जा रही है सोच सोच के, क्योंकि मेरे को ना देखो डॉक्टर ने, जो डॉक्टर जिनको मैंने रिपोर्ट दिखाई है ना विहान की के एफ टी की, वो चाइल्ड स्पेशलिस्ट पेडिट्रिक जो बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं देख पता नहीं, पेडिटेशियन, जो मतलब बच्चों के ही डॉक्टर होते हैं, वो लिखा हुआ है। और उस रिपोर्ट में लिखा है कि 1.5 से लेस होना चाहिए ये वैल्यू सीरम क्रिएटिनाइन। लेकिन मेरे को ये कंफ्यूजन हो रही है कि छो, क्या छोटे बच्चों का भी इतना ही हो सकता है? मतलब वन वन वैल्यू मेरे को तो लग रहा है कि बच्चे के हिसाब से ज़्यादा है, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट सेवन तक मैक्सिमम होना चाहिए। तो इस चीज़ की वजह से मैं बहुत ज़्यादा अंदर तक ना मेरे हार्ट में तेज पेन हो रहा है, मैं डरी हुई हूँ। मेरे को ना ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि डॉक्टर ने तो कह दिया रिपोर्ट ठीक है, मानती हूँ एल्ब्यूमिन की वैल्यू ट्रेसेस में आ रही थी मतलब बहुत थोड़ा सा माइनर था ट्रेसेस तो वो वो चलो तो उन्होंने कहा ठीक है रिपोर्ट, लेकिन मेरे को ऐसा हो रहा है कि ना मैं एक बार ना किडनी के ही डॉक्टर को दिखा दूँ विहान की रिपोर्ट, क्योंकि मैंने जो डॉक्टर को दिखाए हैं ना वो है तो बच्चों के ही डॉक्टर, लेकिन वो किडनी के स्पेशलिस्ट डॉक्टर नहीं है। मतलब एक होता है ना जैसे स्पेशल किडनी का ही हो, तो मैं सोच रही हूँ एक बार उनको भी दिखा दूँ विहान का। मुझे लग रहा है कि विहान का थोड़ा ज़्यादा है ये, ऐसा मेरे को इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने गूगल पे पढ़ा है और गूगल ये कह रहा है कि ना ज़ीरो पॉइंट सेवन तक होना चाहिए, और जो सोलह सत्रह साल के जैसे लड़के होते हैं उनका वन पॉइंट थ्री तक होना चाहिए, one point three, one point four तक, वन पॉइंट थ्री लिखा है, और लड़कियों का कम होना चाहिए। अब मेरा खुद का ज़ीरो पॉइंट सिक्स आता है जब भी मैं करवाती हूँ, ज़ीरो पॉइंट सिक्स से ऊपर ही नहीं पड़ता मेरा, और विहान का अभी से ही वन आ रहा है, वो छोटा है, है ना। और उसके बाथरूम में मैं ये नहीं समझ पा रही, जैसे झाग भी देखो बन तो रहे हैं, अब मैं इस चीज़ का कारण नहीं समझ पा रही हूँ। मैं तब से काफ़ी दिनों से, मैं जब से ये चीज़ नोटिस करी है ना बच्चे के लिए, तब से मैं खुद परेशान चल रही हूँ। मैं सोच रही हूँ कि, कि, कि एग्जैक्टली देखो, अगर मैं डॉक्टर से जाके पूछ रही हूँ कि क्यों बन रहा है मेरे बच्चे के बाथरूम में झाग, तो वो मुझे कोई कारण नहीं बताए उन्होंने। उन्होंने कहा कि मतलब स्पेसिफिकली क्या कारण हो सकता है बच्चे का, इतना छोटे बच्चे के क्यों आ रहा है, है ना, मतलब प्रोटीन लीकेज है वो भी थोड़ी है, उसमें ट्रेसेस आ रहा है एल्ब्यूमिन। तो मुझे बताइएगा कि मतलब मैं, मतलब मेरे को, मैं गलत हूँ क्या? अगर मैं मतलब मेरे डॉक्टर की बात पे मतलब मैं फिर भी मन में ऐसा क्यों मेरे बार बार ये चीज़ आ रही है कि मतलब एक तरफ तो ये होता है ना कि डॉक्टर कह दे कि ठीक है सब, तो मैं सोच लूँ हाँ ठीक है सब ठीक है, लेकिन मेरे को ये चीज़ क्यों लग रही है कि वैल्यू ना कम होनी चाहिए, थोड़ी और कम होनी चाहिए, ये अभी भी ज़्यादा है बच्चे के हिसाब से। तो इस चीज़ की वजह से मैं थोड़ी सी ना टेंशन में रहती हूँ। तो मैं मतलब या तो मैं, मेरे पास दो चॉइसेस हैं मेरे ना अंदर से मैं बता रही हूँ, मैं टेस्ट वेस्ट करवाने जाती हूँ ना मैं बच्चे के, मैं बहुत डरती हूँ, मेरे हाथ पैर ना मुड़ने लग जाते हैं ऐसे ऐसे डर के मारे, ऐसे ऐसे मेरा हाथ ऐसे हो रहा होता है, पैर भी, क्योंकि मैं अंदर से ना मेरा धल ऐसे हो जाता है कि निकल के बाहर आ जाएगा। मैं इतनी डर जाती हूँ यार सच में, बच्चे के टेस्ट करवाते हुए मेरे को बहुत डर लगता है, क्योंकि अंदर दिल में एक डर बैठ चुका है। मेरे हस्बैंड की जो बीमारी मैंने देखी ना, उसका अंदर से ना दिल में घबराहट होती है मेरे को, हर कोई नहीं समझ सकता वो चीज़, क्योंकि एक होता है ना कि वो चीज़ें मैंने झेल ली एकदम से, तो वो चीज़ से डर लगता है मुझे। और वो भी दिक्कत ये है ना कि मेरे हस्बैंड की जो बीमारी थी ना वो एफ एस जी एस थी, वो किडनी की खुद की बीमारी थी जो ना बचपन में ही होती है, F S G S. Proper diagnose नहीं हो पाया था मेरे हस्बैंड का, क्योंकि वो उससे पहले ही एक्सपायर हो गए थे, बट जो डॉक्टर को ना दो रीज़न लिखे थे और लिखे, तो उसमें एफ एस जी एस था। तो उस चीज़ का मैं डरती हूँ मेरे बच्चे के लिए। मैं सोचती हूँ इतना कमज़ोर सा है, पतला सा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? मतलब दोपहर के और वॉशरूम में तो फिर भी कम होता है, बस सुबह मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग में थोड़ा सा होता है। तो मैं सोचती हूँ कि मतलब मैं चीज़ की ना मतलब थोड़ा और मतलब एक बार पता नहीं क्यों मेरा ऐसा दिल कह रहा है कि मैं एक बार किडनी के डॉक्टर को भी दिखा दूँ विहान की रिपोर्ट, जो स्पेशलिस्ट किडनी के ही हो डॉक्टर। पता नहीं क्यों मेरे मन में ये चीज़ बार बार आ रही है कि ना, क्योंकि मैं ना बिल्कुल भी इतनी सी भी अपने बच्चे के साथ लापरवाही नहीं करना चाहती हूँ। आप समझते हो, मेरे को बहुत डर लगता है, मेरा बच्चा ही है मेरे लिए ज़िंदगी और मैं उसे खोना नहीं चाहती हूँ। समझते हो, मैं नहीं चाहती कि कल को मुझे ऐसा कुछ भी मतलब होता नहीं है कि मैं बच्चा का ना कोई, अगर बच्चे में चाहत, अगर कुछ है भी ना दिक्कत तो मैं चाहती हूँ कि बिल्कुल टाइम से पता चल जाए कुछ भी हो। नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, मैं भी चाहती हूँ मेरे बच्चे में कोई दिक्कत ना हो, लेकिन मैं वही घबराती हूँ, क्या क्या नॉर्मल है बच्चों में वन क्रिएटिनाइन लेवल आना? तीन, साढ़े तीन साल का बच्चा हो, साढ़े तीन का भी नहीं हो, तीन साल चार महीने के बच्चे का। तो वो चीज़ मेरे दिमाग में पूरी रात में टेंशन में यही सोचे जा रही थी, आज भी यही सोच रही हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं एक, मैं सोच रही हूँ एक और डॉक्टर का ओपिनियन ले लूँ मैं। मैं यही सोच रही हूँ कि बात तो पैसों की नहीं है, मुझे पैसों की परवाह नहीं है, मैं और वीडियो डाल लूँगी, मेहनत कर लूँगी, लेकिन मैं थोड़ी सी मेरे दिल को तसल्ली हो जाएगी। तो मैं यही सोच रही हूँ कि मैं एक बार बच्चे को ना, यही मैंने सोचा है कि आधार हॉस्पिटल में ना किडनी के जो डॉक्टर है ना, मैं उनको दिखाऊँ रिपोर्ट विहान की, उनसे एक बार डिस्कस कर लूँ मैं। मैं करूँगी तो मेरे को तसल्ली से नहीं हो रही, पता नहीं क्यों। ठीक है जी, एंड करती हूँ वीडियो का, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।